jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे।
Jharkhand में चौथी लहर की दस्तक, दो मरीज भर्ती। देश के पाँच राज्यों में कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर केंद्र ने जहाँ चिंता जाहिर करते हुए निगरानी बढ़ाने का निर्देश दिए हैं, वहीं राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स के ट्रामा सेंटर में भी दो माह बाद कोरोना के भर्ती मरीजों की संख्या दो हो गई है। बता दें, रिम्स के critical care incharge professor doctor Pradeep Kumar Bhattacharya ने कहा कि लगभग दो माह बाद ट्रामा सेंटर में दो मरीज भर्ती हुए हैं। दोनों मरीज ऑक्सीजन पर हैं, लेकिन स्थिति ठीक है। उन्होंने बताया कि मंगलवार को भर्ती मरीज बत्तीस वर्षीय अजीत कुमार दास फोसरो बोकारो का है। Ranchi में 16 व 17 अप्रैल को आयोजित होगा national race walking. National race walking championship में देश भर के वॉकर 16 व 17 अप्रैल को Ranchi के मोराबादी में पदक के लिए जोर लगाएंगे। बढ़ती गर्मी को देखते हुए कहा जा सकता है कि इस दौरान उन्होंने विरोधी धावकों के साथ साथ भीषण गर्मी से भी दो दो हाथ करना होगा। मौसम विभाग के अनुसार अगले पाँच दिनों तक Ranchi में गर्मी से राहत मिलने वाली नहीं है। ऐसे में 40 से 42 डिग्री सेल्सियस तापमान में इन प्रतियोगिता में भाग लेने वाले खिलाड़ियों का प्रदर्शन भी अवश्य प्रभावित होगा। लोहरदगा मंदिर में बज रहे लाउडस्पीकर को मुस्लिम युवकों ने जबरन बंद कराया। Jharkhand में बड़ी खबर सामने आ रही है। बता दें, लोहरदगा जिले में विगत 10 अप्रैल 22 को सदर थाना क्षेत्र के हिरही गांव में रामनवमी शोभा यात्रा पर हुए पथराव और आग जाने की घटना के बाद भड़की सांप्रदायिक हिंसा थमने का नाम ही नहीं ले रही। पुलिस प्रशासन द्वारा लगातार कोशिश के बावजूद रह रहकर कुछ ऐसी घटनाएं हो रही है जिससे कि पुलिस प्रशासन परेशान है। बताया जा रहा है कि बुधवार रात सेन्हा थाना क्षेत्र के औरू गांव के बस्ती के शिव मंदिर में बज रहे लाउडस्पीकर को एक समुदाय विशेष के कुछ लोग आकर लाउडस्पीकर को बंद करा दिया। यह भी कहा गया कि अगर लाउडस्पीकर बंद नहीं करता है तो युवक को मंदिर से बाहर लाओ। Hemant सरकार गरीबों को मुफ्त में देगी तीन डिसमिल जमीन। Jharkhand के ग्रामीण क्षेत्र में भूमिहीनों को प्रधानमंत्री आवास योजना के लाभ उपलब्ध कराने के लिए उन्हें जमीन देने के प्रस्ताव को Jharkhand सरकार ने अंगीकृत कर लिया है। केंद्रीय आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय ने इस संबंध में सभी राज्यों को अपनी अनुशंसा भेजी थी। इसके तहत स्थानीय निवासियों को तीन डिसमिल तक जमीन सरकार उपलब्ध कराएगी। बता दें, शहरी क्षेत्र के असलम एरिया में पहले से ही आवास मुहैया कराने का प्रावधान लागू है।
Jharkhand में मजदूर की पत्थर से कूचकर हत्या। Jharkhand के Ranchi जिले के नामकुम प्रखंड के टाटी सिलवे थाना क्षेत्र के महिलौंग स्थित कुमार सीमेंट दुकान के बाहर सो रहे एक युवक की अज्ञात अपराधियों ने पत्थर से कूचकर हत्या कर दी। मृतक का नाम बुध राम महली है। वह मूल रूप से रामगढ़ के गोला का रहने वाला था एवं टाटी सिलवे के सिलवे गांव में किराए के मकान में रहता था। शव को पोस्टमार्टम के लिए रिम्स भेज दिया गया है। पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। शिक्षा का उद्देश्य चरित्र निर्माण। सिद्धू कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय में आयोजित छठे दीक्षांत समारोह में मुख्य अतिथि के तौर पर राज्यपाल सह कुलाधिपति रमेश बैस व विशिष्ट अतिथि विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने शोधार्थियों को उपाधि और स्नातक व स्नातकोत्तर स्तर पर अपने अपने विषय व संकायों में टॉपर रहे छात्र छात्राओं को गोल्ड मेडल प्रदान किया। इस अवसर पर राज्यपाल ने कहा कि यह क्षण न सिर्फ विद्यार्थियों को अपनी सफलता पर प्रसन्नता व्यक्त करता है, बल्कि नए दायित्वों को निभाने के लिए प्रेरित भी करता है। उच्च शिक्षा की डिग्री हासिल करना निश्चित रूप से सौभाग्य और उपलब्धि की बात है। मंत्री बन्ना गुप्ता पर सरकारी राशि के गबन का आरोप। निर्दलीय विधायक सरजू राय ने स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता को घेरा है। सरजू राय ने स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता पर वित्तीय अनियमितता के गंभीर आरोप लगाए हैं। श्री राय ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से इसकी शिकायत करते हुए सरकारी कोष के दुरुपयोग संबंधी दस्तावेज भेजे हैं। श्री राय ने मुख्यमंत्री से आग्रह किया है कि स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता पर कार्रवाई हो और अवैध निकासी के पैसे की वसूली की जाए। स्वास्थ्य मंत्री ने वित्तीय कदाचार और भ्रष्ट आचरण किया है। श्री राय ने आरोप लगाया है कि वित्तीय वर्ष 21-22 में स्वास्थ्य मंत्री ने नियम विरुद्ध आदेश देते हुए लाखों रुपए की निकासी की है। Ranchi की नाबालिग से दुष्कर्म के दोषियों को 20-20 साल की सजा। Ranchi पोस्को के विशेष न्यायाधीश आसिफ इकबाल की अदालत ने बुधवार को कांके की रहने वाली नाबालिग लड़की से धुरुआ में गैंग रेप के तीन दोषी शंकर महतो, सुनील व आनंद कुमार को 20-20 साल की सजा सुनाई है। वहीं बीस बीस हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। जुर्माना की राशि नहीं देने पर दोषियों को छः माह की अतिरिक्त सजा काटनी होगी। मामला एक मई 2019 का है। धुरवा थाना में नाबालिग के बयान पर अज्ञात के खिलाफ 2 मई 2019 को प्राथमिकी दर्ज की गई थी। तय यूनिट से ज़्यादा बिजली खपत की तो नहीं मिलेगी सब्सिडी। Jharkhand में बिजली के बारह हज़ार उपभोक्ता ऐसे हैं जिन्हें इस बार सब्सिडी का लाभ नहीं मिला। राज्य सरकार ने 400 यूनिट से अधिक बिजली खपत करने वाले लोगों की सब्सिडी बंद कर दी है। बता दें, अप्रैल में जिन लोगों ने 400 यूनिट से अधिक बिजली की खपत की है उन्हें अब छः रुपया पच्चीस पैसा प्रति यूनिट के दर से बिल भेजा जा रहा है। वहीं जिन उपभोक्ता को तीन सौ निन्यानवे यूनिट तक बिजली का इस्तेमाल किया है उन्हें चार रुपया बीस पैसा प्रति यूनिट की दर से बिल भेजा जा रहा है।
आयुष्मान योजना के तहत Jharkhand में हुई आंखों की सर्जरी। आयुष्मान भारत योजना के तहत वित्तीय वर्ष 21-22 के दौरान पूरे देश में आंख की बीमारियों से संबंधित छः लाख ऑपरेशन हुए हैं। इसमें से सिर्फ Jharkhand में ही एक लाख ऑपरेशन किए गए, वह भी तब जब कोविड नाइन्टीन की दूसरी लहर के दौरान आयुष्मान भारत में सूचीबद्ध निजी अस्पतालों से अप्रैल से अगस्त तक आंखों के ऑपरेशन नहीं हुई। बता दें, इसके अलावा अंधापन नियंत्रण कार्यक्रम के तहत भी अंठावन हज़ार ऑपरेशन हुए। राज्य में हुए आंख के ऑपरेशन के आंकड़ों को संदेह से देखा जा रहा है, क्योंकि यहाँ एक दिन में दूर दराज इलाकों में घूम घूम कर सौ से ज़्यादा आंख का फर्जी ऑपरेशन करने का मामला पकड़ में आ चुका है। गिरिडीह में जमीन विवाद में दो पक्षों में खूनी संघर्ष। Jharkhand के गिरिडीह जिले के मुफस्सिल थाना इलाके के द्वारपरही गांव में गुरुवार की सुबह जमीन विवाद को लेकर दो पक्षों के बीच खूनी संघर्ष हो गया। घटना में दोनों पक्षों की ओर से जमकर तलवार, फरसा व चाकू और लाठी डंडे चले। इस घटना में दोनों पक्षों के आधा दर्जन लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं, जिन्हें इलाज के लिए सदर अस्पताल लाया गया, जहां सभी का इलाज चल रहा है। पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। आज से चार दिन बंद रहेंगे बैंक। सभी सरकारी और प्राइवेट बैंक गुरुवार से चार दिनों तक बंद रहने वाले हैं। इन चार दिनों में अंबेडकर जयंती, बिहू और बैसाखी त्यौहार के चलते बैंकों की छुट्टियां हैं, जिसके कारण ज़्यादातर राज्यों में गुरुवार 14 अप्रैल से लेकर रविवार 17 अप्रैल तक तमाम बैंक बंद रहेंगे। हालांकि कुछ राज्यों में चार दिन के बदले दो या तीन दिन ही बैंक बंद होंगे। आरबीआई कैलेंडर के मुताबिक जिन राज्यों में बिहू और बैसाखी त्यौहार मनाए जाते हैं, सिर्फ वही बैंक बंद रहेंगे। धनबाद के नागपुरी गायक को यौन शोषण के आरोप में जेल। Jharkhand की राजधानी Ranchi के अरगोड़ा थाना की पुलिस ने यौन शोषण के आरोपी धनबाद के नागपुरी गायक को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपित का नाम सगीर खान है। बता दें, वह धनबाद का रहने वाला है। आरोपित के खिलाफ एक युवती ने अरगोड़ा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई थी। पीड़िता ने पुलिस को बताया कि वह अपने पुत्र के साथ एक प्रोग्राम करने के लिए धनबाद गई थी। इसी दौरान उसकी मुलाकात गायक समीर के साथ हुई। जान पहचान के बाद आरोपित ने पीड़िता को शादी का झांसा दिया। इसके बाद उसके साथ लगातार शारीरिक संबंध बनाया। जब पीड़िता ने आरोपित पर शादी का दबाव बनाया तो आरोपित ने इनकार कर गया है। Jharkhand में हाथी मारने के लिए अरुणाचल प्रदेश से बुलाए जाते हैं शूटर। ईडी ने चाईबासा के मंझारी थाना क्षेत्र के बहुचर्चित हाथी दांत की तस्करी मामले में मुकदमा दर्ज करते हुए अनुसंधान शुरू कर दिया है। अब हाथी दांत के तस्करों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग अधिनियम के तहत पूरे मामले का अनुसंधान होगा। साथ ही चाईबासा के आसपास के जंगल में हाथी दांत तस्करी में शामिल आरोपितों की संपत्ति की कुर्की भी करेगा।
राज्य सरकार के खिलाफ भाजपा ने की आंदोलन की तैयारी। Jharkhand प्रदेश भाजपा के प्रदेश पदाधिकारियों, जिला अध्यक्ष व प्रभारियों की महत्वपूर्ण बैठक बुधवार को प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश की अध्यक्षता में हुई। बैठक में 6 अप्रैल से 20 अप्रैल तक चल रहे सामाजिक न्याय पखवाड़ा, राज्य के उन्नीस आकांक्षी जिलों में होने वाली केंद्रीय मंत्रियों के प्रवास सहित संगठनिक संरचना को मजबूत करने, पंचायत चुनाव में राष्ट्रवादी विचारधारा के प्रत्याशियों को समर्थन व 21 से 30 अप्रैल तक राज्य सरकार के खिलाफ जोरदार आंदोलन करने पर चर्चा की गई। धन्यवाद।